नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर हम पंच महाबूद के बारे में चर्चा करेंगे आईरविद के अनुसार पंच महाबूद के उत्पत्ति अव्यक्त से हुई है जब यह जो सृष्टी है यह अन्मैनिफेस्टेट थी यानि कि यह व्यक्त नहीं हुई थी उस अवस्था को अव्यक्त कहा जाता है और जब उस अव्यक्त अवस्था में जब कोस्मिक साउंडलेस साउंड ओम की उत्पत्ति हुई उस ओम की उत्पती से वहाँ पर एक खाली स्पेस क्र्येट हुई उस खाली स्पेस को अकाश कहते हैं ये पहला पंच महाभूत उत्पन हुआ और जब उस खाली स्पेस में कोई movement हुई वहाँ पर जब कुछ चीज move करने लगी तो वहाँ पर वो जो movement है उसके वो वायू के कारण से है तो इस कारण जो दूसरा महाभूत वहाँ पर उत्पन हुआ वो वायू है और इसे हम ये भी लगता है पता कि जितनी भी movement है वो सारी वायू के कारण से ही होते है फिर जब वो जो वायू के कन थे वो जब आपस में टक्डाने लगी वहाँ पर उनके बीचपे घर्शन होना शुरू हुआ उस घर्शन से वहाँ पर हीट और लाइट निकली उस हीट और लाइट ने अगनी महाबूत को जरम दिया और फिर वो जो अगनी महाबूत था, उसने जब आकाश के कुछ पार्टिकल्स को लिक्विफाई करना शुरू किया, तब वहाँ पर जल महाबूत की उत्पति हुई, और जब ये जल महाबूत जब सॉलिडिफाई होना शुरू हुआ, तब वहाँ पर प्रित्वी महाबूत क उत्पत्ति हुई तो इस तरीके से एक अव्यक्त अवस्था में से व्यक्त पंच महाबूत की उत्पत्ति कॉस्मिक साउंडलास साउंड ओम के साथ हुई अब हम आगे देखते हैं कि पंच महाबूत का तनमात्रा के साथ क्या संबंद है तो अव्यवेद में पंच प्रकार की तनमात्रों का वर्ण किया गया है जिसमें सबसे पहली शब्द है फिर सपर्ष फिर रूप फिर रस और लास्ट में गंध तनमात्रा का वर्ण किया गया है जितने भी पंच महाबूत है प्रित्वी, जल, तेज, वायू और अकाश इन सभी के अंदर एक तनमात्रा का जो है डोमिनेंस रहता है जैसे कि अकाश में शब्द का, वायू में पर्ष का, अगनी में रूप का, जल में रस का और प्रित्वी में गंध का तो पर सिर्फ एक अकाश ही है जिसमें सिर्फ और सिर्फ शब्द तनमात्रा रहती है पर बाकी सब में वायू, अगनी, जल और प्रित्वी में और भी तनमात्राइं रह सकती है पर उनके अंदर जो dominance रहेगा वो अपनी अपनी जो specific तनमातरा जैसे कि वायू का सपर्ष अगनी का रूप जल का रस और प्रिथ्वी का गंध है वो ही उनकी dominance रहेगी पर वायू के अंदर सपर्ष के साथ शब्द भी रहेगा अगनी में रूप के साथ शब्द और सपर्ष रहेगे ऐसे ही जल में रस के साथ शब्द सपर्ष रूप तीनों रहेंगे और प्रिथ्वी में गंध के साथ बाकी चारों शब्द पर्ष रूप रस भी रहेंगे पर इनकी जो dominance है वो एक तनमातरा की dominance रहेगी इसी प्रकार जब आकाश के जो तनमातरा है वो शब्द है तो उसका जो कार्यकारी शेत्र है वो ear है, इसी तरिके से वायू का, यूखिस पर्ष है, तो उसका जो organ जो उसके साथ related है वो skin है, ऐसे ही अगनी का रूप है, और रूप देखने के लिए आंखों का होना बहुत जरूरी है, तो उसका जो है आंख, यानी कि जो आई है, वो sensory organ इसे तरीके से जो जल है जल में रस रहता है और रस को टेस्ट करने के लिए जो जीवा इंदरी है जो टंग है उसका होना बहुत ज़रूरी है इसकर कि उसका जो sensory organ है वो टंग है और इस रही किसे प्रिथवी जिसकी जो तनमात्रा है वो गंध है और गंध हमें नाक से पता चलती है इसकर कि उसका जो sensory organ हो नोस है तो इस रही किसे हमने अभी जाना कि पंच महबूद की तनमात्राओं के साथ क्या संबंध है अब हम आगे देखेंगे आयुर्वित में तीन प्रिकार के दोशों का वर्ण किया गया है हाला कि इनको दोश कहना सही नहीं होता तब तक जब तक ये सामेवस्था में रहते हैं जब तक ये सामेवस्था में हैं तब तक ये धातु का कारे करते हैं रहने की शुरीर को पोशन करने का कारे करते हैं, उनको धारन करने का काम करते हैं, पर जब ये सामय वस्ता में नहीं रहते हैं, जब इनकी शय या व्रिधी होती हैं, तब ये दोशित होकर हमारे शुरीर को कोई तकलीफ पहुंचाते हैं, या फिर उसके अंदर विकारों को उ ब्रधानता रहती है जाहें इनके दर ये भी पंचमाभूदात्मक है पर इन में भी यह हैं दो महाभूतों की ब्रधानता रहती है जैसे कि वात में आकाश और वायू की ब्रधानता रहती है पित में अगनी महाभूत की प्रधानता रहती है और जल महाभूत की भी थोड़ी स संबंध है अब हम आगे देखते हैं कि इन पंच महभूतों का त्री गुनों यानि की सत्व रज तम के साथ क्या संबंध है आकाश सत्व dominant रहता है वायू रजस dominant है क्योंकि उसमें movement रहती है अगनी सत्व और रज के combination में dominant रहते हैं इसी प्रकार से जल जो है वो सत्व और तम इन दोनों के साथ dominant रहता है और जो प्रिथ्वी है ये purely तामसिक यानि कि तमस dominant रहता है इसी प्रकार इसी प्रकार अगर हम आईर्वेर में वनित शड रसों की बात करें तो उसमें भी जो मधर रस है उसमें प्रिथ्वी और जल महाभूत की बर्थांता रहती है अमल रस में प्रिथ्वी और अगनी महाभूत की बर्थांता रहती है लवन रस में जल और अगनी महा महभूत की ब्रढता रहती है और शायरस में वायू और प्रित्वी महभूत की बढ़ता रहती है और अईरुवेद में एक बहुत यह अच्छा त्रिक्चे से इन पंच महभूत के लक्षनों के बारे में बताया गया है जैसे कि जो आकाश है उसको आप थज नहीं कर सकते उसक कि प्रथीगत और आसपर्श्थ्नम फिर वायू को कहा है, जिसमें जो वायू है चलत्वम, यानि कि उसने mobility है, वो चल सकता है, अगनि उसमें ऊश्ण्थम, यानि कि उसमें उश्मा है, उसमें हीट है, जिसे जलमें द्रवता है, जितनी मी लिक्विडिटी है, यानि वो जल में है और फिर प्रित्वी का जो लक्षिन है और ये specific लक्षिन के बारे में बात की गई है कि उसमें खरत्वम है यानि कि खरता है रूक्ष भी नहीं है खरता है खरता और रूक्षता में एक फरक होता है तीक है वो खरत खर है, खर है, यारे कि रफ सा है, ठीक है, एक रफ और ड्राइ में जो फरक होता है, वो ही खरतव और रुक्ष्टव में फरक है, जो खरतव है वो रफ सा है, तो इस तरीके से यह सब कुछ जानने के बाद हम देखते हैं, कि पंच माबूत को हम आईरवेट में किस तरीके से तो शोधन चिकित्सा में जब हम देखने हैं इन पंच महाबूतों को तो शोधन में दो चीज़े में आती है एक होती है वमन एक होती है विरेचन पंच कर्मा में वमन और विरेचन को शोधन चिकित्सा कहा गया है ठीक है और जो शोधन चिकित्सा है जब आपने किसी को वमन क करवाना है उसमें अगनी और वायू महाबूत की परधानता होनी चाहिए जो आपने दर्वबे यूज करने है उसमें अगनी और वायू महाबूत की परधानता होनी चाहिए और परगेशन करनी है यानि कि अगर आपने किसे को विरेचन करवाना है लूज मुशन्स लगवाने तो उसमें प्रित्वी और जल महाभूत की प्रधानता होनी चाहिए और अगर आपने शमन चकित्सा करनी है शोधन चकित्सा नहीं करनी है तब जो आकाश है वो क्या करता है शमन तो आकाश यू है वो शमन करता है वायू का जो सबसे अच्छा जो करम है अगर शमन चकित्सा क इंदर देखें, तो वो ग्राही है, ग्राही मतलब वो जो भी अपने खाया है, उसको ग्रहन करके रखता है, यहां पर कॉंस्टिवेटिव लिखा गया है, पर वो अगर किसको लूस मोशन लगी है, तब अगर आप वायू महभूत के प्रधानता वाले द्रवेद होगे, तब उसके अंदर शमजगित्सा बहुत बढ़िया रहेगी, इसे तरिके से अगनी है, वो क्या करती है, वो डिपन कारेक्ट करती है, यानि कि अगर आपको कुछ खाना खाया है आपने, उसको बढ़िया तरिके से अगर आपने खाना खाने से पहले, अगर आपने जट्रगिनी क जो अब बहुत यह चलेंगे, लेखन में क्या होता है लेखन में खुर्चना आता है, खुर्चना मतलब जैसे स्कार्पिंग करते हैं, वो जो है वो लेखन करम कहलाता है और इसे च्रिके से अगर आपने ब्रिहन करना है तो उसमें प्रिथ्वी और जल महाबूत की प्रदानता होनी चाहिए मुझे उमीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और पंच महाबूत के साथ रिकार्डिंग जो कंसेप्ट से वो भी कुछ क्लियर हुए होगे धन्यवाद